आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहे हैं कि एक truebreeding टॉल प्लांट लिया हमने गार्डन पीस का और इसको क्रॉस कर दिया एक truebreeding ड्वार्फ प्लांट के साथ। तो अगर जो हमें एफ वन में प्लांट्स मिलते हैं इनके आपस में हमने सेल्फिंग की तो अगली जनरेशन में हमें जीनोटाइप्स का क्या रेशियो मिलेगा, दिए गए ऑप्शंस को देख के हमें ये बताना है। तो ये यहाँ पर क्योंकि हम सिर्फ टॉल और ड्वार्फ दो टर्म्स हमने यूज़ किए हैं, तो यानी ये एक मोनोहाइब्रिड क्रॉस है, यानी इसमें हम सिर्फ किसी एक पर्टिकुलर कैरेक्टर की या किसी एक सिंगल जीन की इनहेरिटेंस को ऑब्जर्व कर रहे हैं। और क्योंकि गार्डन पीस का ये हमें प्लांट दिया हुआ है, इसीलिए मेंडल ने जिस तरह से मोनोहाइब्रिड क्रॉस कैरी आउट किया था अपने गार्डन पीस के यानी पाइसम सटाइवम के प्लांट्स में, बिल्कुल उसी तरह का क्रॉस यहाँ पर हमें मिला है। तो स्टेम हाइट को कंट्रोल करने वाले गार्डन पीस में हम देखते हैं हमें दो एलील मिलते हैं। एक टी जीन होती है जिसके कंट्रोल के अंडर स्टेम की हाइट होती है, और क्योंकि ये पी प्लांट है तो यहाँ पर ये एक कंट्रास्टिंग ट्रेट हो जाता है, और कंट्रास्टिंग ट्रेट से हमारा ये मतलब है कि इसमें हमें दो ही तरह के फिनोटाइप देखने को मिलेंगे। या तो पी प्लांट हमें टॉल मिलेगा जो कि हमारा डोमिनेंट फिनोटाइप है और कैपिटल टी वाली एलील की वजह से प्रोड्यूस होता है, या ये ड्वार्फ होगा तो ये हमारा स्मॉल टी वाली जो रिसेसिव एलील है उसकी वजह से फिनोटाइप प्रोड्यूस होता है। और इसके अलावा कोई तीसरा फिनोटाइप नहीं है, कोई बीच की हाइट नहीं है, कोई इंटरमीडिएट नहीं है। कंट्रास्टिंग ट्रेट हम इसको कह ही इसीलिए रहे हैं क्योंकि यही दो हमें डिस्टिंक्ट चॉइसेस यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो एक हम ले लें प्योर टॉल प्लांट, यानी दोनों उसके पास डोमिनेंट एलील है, और एक प्योर ड्वार्फ ले लेते हैं। तो इनको आपस में क्रॉस करने पे जो हमें पहली जनरेशन मिलेगी, पहली फीलियल जनरेशन यानी हमारी एफ वन जनरेशन, इसमें हम देखेंगे एक ही तरह के सिर्फ ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हो सकते हैं। अपने टॉल पेरेंट से वो सिर्फ कैपिटल टी रिसीव करेंगे, ड्वार्फ पेरेंट के पास भी सिर्फ स्मॉल टी है। तो यहाँ पर हमें केवल हाइब्रिड्स मिलेंगे जिनके पास दोनों एलील एक एक है, लेकिन क्योंकि डोमिनेंट एलील कैपिटल टी है तो ये हमारे सारे के सारे हाइब्रिड्स एफ वन जनरेशन के जो हैं ये टॉल हो जाएँगे। स्मॉल टी को तो एक्सप्रेस ही नहीं होने देगा डोमिनेंट एलील। इसके बाद में ये जो हमें एफ वन जनरेशन में मिले हैं इनकी अगर आपस में सेल्फिंग कराई जाए, इनको क्रॉस कराया जाए, तो हम देख सकते हैं कि हमें अलग-अलग तरह के यहाँ पे जीनोटाइप मिलेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि ये एक हेट्रोजाइगोट है, इसके पास दो अलग-अलग तरह की एलील्स हैं और इसीलिए ये डिफरेंट टाइप के गैमीट्स भी बना पाएगा। तो यहाँ पर अगर हमारे पास दो हेट्रोजाइगोट्स हैं, इनका आपस में हम क्रॉस करके देखें तो क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, या ये देखते हैं हमें प्रोजेनी में किस तरह के जीनोटाइप्स मिल सकते हैं। एक हमें ऐसा मिल सकता है जो होमोजाइगस टॉल हो, एक ऐसी भी पॉसिबिलिटी है कि हेट्रोजाइगोट हमें मिल जाए, जैसा कि हमें चार में से दो बार मिलेगा, और एक हमें होमोजाइगस ड्वार्फ प्लांट मिलने की भी चांस है। तो यहाँ पर चार तरह के हमें जीनोटाइप मिल रहे हैं, एक जिसमें दोनों कैपिटल टी है, फिर दो बार हमें ऐसा अपीयर हो रहा है जिसमें हेट्रोजाइगस कंडीशन है, और एक बार दोनों स्मॉल टी है। तो चार में से one is to two is to one के रेशियो में ये हमें सारे जीनोटाइप मिल रहे हैं। हालांकि अगर हम फिनोटाइप का रेशियो देखते हैं तो ये रेशियो वेरी करेगा, क्योंकि हमारे हेट्रोजाइगोट्स भी होमोजाइगस टॉल जैसा ही फिनोटाइप शो करेंगे। स्मॉल टी का तो होना ना होना बराबर है, क्योंकि ये तो खुद को एक्सप्रेस ही नहीं कर पाएगा डोमिनेंट एलील की प्रेजेंस में। तो फिनोटाइप का टॉल ड्वार्फ का रेशियो थ्री इज टू वन का आ जाएगा, लेकिन जीनोटाइप क्योंकि तीन तरह के अपीयर हो रहे हैं, इसीलिए one is to two is to one का रेशियो हमारे पास में आता है। करेक्ट आंसर यहाँ पर हम ऑप्शन ए कर देंगे। जीनोटाइप का रेशियो पूछा गया था, इसलिए थ्री इज टू वन तो हो ही नहीं सकता, और one is to one is to one में भी टॉल होमोजाइगस, फिर टॉल हेट्रोजाइगस और ड्वार्फ का ये हमें सही रेशियो दिया हुआ है। यहाँ पर रेशियो तो करेक्ट है ऑप्शन बी में, लेकिन यहाँ पर हेट्रोजाइगोट्स वन बता दिए हैं और होमोजाइगोट्स टू बता दिए हैं, जबकि इसका उल्टा होना चाहिए। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।